तैयार जिन भी छात्रों को सिच्छा साफ्त यानि एजूकेशन में पास होना है वो यह वीडियो लाश तक जरूर देखें गैरंटी है सिर्फ और सिर्फ एक इस वीडियो से मैं आपको पास करा दूँगा यानि कि जो मैं कोश्चन बताऊंगा लगभग वही सारे आपके पर वीडियों में क्लियर करने वाला हूं कौन-कौन से प्रस्ट आएंगे और कैसे कैसे आपको तैयार करके जाना है और कौन-कौन से पढ़ना है वह मैं आपको बताऊंगा अगर आप रूल्स कानून जो मैं आपको बताऊंगा फॉलो कर लेंगे तो गैरंटी है एंडर जो भी जातर जिनका एजुकेशन यानि सिछा फाफ्त का पेपर है उनके लिए वीडियों मौस्ट इमपाटेंट है पूरा का पूरा मैं कोष्टिन पेपर माडल पेपर भी लेकर आ चुका हूं और मौस्ट इमपाटन कोष्टिन विलेकर आ चुका हूं इसी वरस 2013 का एक सि सुनिएग आप खार रहां उनके लिए प्रीड नहीं को सबीकित करन क्यों Saul के यह कि यहां यहां पर बताया गया है अलاج में टाइम अलग हो सकता है नंबर जो में 75 नंबर का होता ही पुढांग कि आप सभी को मालूम है ठीक है आते हैं में मुद्दे पर नी कोईश्चन पर पहला कोईश्चन है जो इसी वर्थ 2022-23 में पूछा गया था कि सिच्छा का सकुंचित अर्थ समझाईए या फिच्छा का सकुंचित अर्थ समाज में एक निश्चित समय तथा निश्चित अस्थान जीसे बिध्य ले महा बिध्यलए में सुन्योजित नंक से चलने वाली एक सा उद्देश समाजिक प्रकिरिया है जिसके द्वारा बिद्यार्थी निश्चित पाठ करम को पढ़कर संबंधित परिच्छाओं को उत्रिड करना सीखता है एक्जामपल के लिए मालीजे आप बीए के चात्र है तिक है और आप की जो सब्जेक्ट है वो सि परिच्छा को पास किया को ही हम सिच्छा का सकुँचित बोलेंगे तो इस प्रकार आप उत्तर लिखेंगे जो कि मोश्ट इंपॉस्टेंट है सिंपल मासं मैंने आपको बता गया बता दिया यहोप आपको समझ में आ गया होगा ठीक है और कोईश्चिन इंगलिस में भी है आप इंगलिस फिर करते इंगलिस में भी पढ़ सकते हैं चात्रों के द्वारा दोफते question paper भेजा गया है हो सकता आपको clear ना दिखे तुझके लिए सोरी चाओंगा फिराल में question पढ़ दूँगा और प्रश्ण है अगला कि भारत में राष्टे एकी करण की आवस्यक्ता को संचेप में लिखे यानि कि भारत में जो राष्टे एकी करण है इसकी क्या जरूरत है क्या आवस्यक्ता है इसके बारे में आपको लिखना है तो सिंपल सब्दों में आपको लिखना है कि कि किसी भी द हैं जो राष्ट एक होता है यानि कि भारत का जो राष्टै की करन होता है। तो सबस्क्राइब होती हैnda Recrates भारत देश्च में सांती वनी रहें उपद्रों सम्ष्ध याया कि किसी से दूर मत्र। में रहें ठिक हैं और इन्हीं से प्रकृर detto प्रक्रीस में चाहएं और इनी श्रुच् вкус प्रक्रिंध कर समाज में रहें हो सांती महोर ले और एक दूसरे के सुख दुख में उनका आमतब साथ दे इस प्रकार की जो सम्रत ही वो बनी रहे इसी को हम राश्टी एक करण कहते हैं यह राश्टी एक करण होना आथियन आवस्चक है चलिए इसके आगे हम थोड़ा बता देते हैं एक ऐसा देश जहां ल लोगों में एकता की कमी नागिर को के बीच एकता की भावना को बढ़ावा देने और बढ़ावा देने के लîए सरकार को पहल करनी चाहिए किस पे राश्टी ऐक करण समाव कर दे समर्थ प्रिदेश वाले चाहते हैं कि हमारे यहां कोई नहीं तो इस प्रकार की कोई सिस्टम जो है वो ना हो मतबब एक इक जूट यानि की एक दूसरे के सुक्षण में काम दे मतब वह चाहें आए यह चाहें जाएं चाहें जैसा भी करें मतब उस तरह का कोई लीगल वर्क ही करें इन लीगल ना करें जिससे सरकार को या फिर गवर्मेंट को किसी भी प्रकार का इंपक्ट पड़े तो कुल मिला कि एक इकड़ का मतब यह हुआ कि सांती और सम्रद बनाए रखना ठीक है नेस्ट कोईशन है जो कि मोस्ट इंपार्टन है हमेशा परिच्छा में आता इस बा पहले लिखना है दो परिभास के बारे मैं तो नंबर एक पी आपको पहले लिखना है कि सिच्छा जीवन भर चलने वाली सत्त प्रक्रिया है यानि जो सिच्छा है वो चाहाए बच्चा हो चाहाए वह बालक मतब की थोड़ा 20 साल का रड़का हो चाहाए वह मध्धिवर्ग अब्यक्त हो या फिर ओल्ड एज हो ठीक है सभी के लिए फिच्छा जरूरी हो यह साथ साथ चलने वाली प्रक्रिया है ठीक है और जीवन भर चलने वाली प्रक्रिया है लोग सिच्छा ग्रहन करते रहते कुछ सीखते ही रहते हैं फिच्छा कभी भी आप ठीक है पढ़ सक सामिल होते हैं ठीक है कि इस प्रिक्रिया के यह समाजिक वा संसितागत प्रेडा फलती पूलती है तो इस प्रकार या भी ऐसी प्रिक्रिए एक चरण है कोई उत्पन ज्यान और विकास को भी इंस के कर्म सारी है अगर इतना आप लोगों के लिए इना सिच्छा कोई हाट कोई नहीं नार्मल है आप लोग दिंगे ठीक है आप लोगों के समझत जो कि मोस्ट इंपॉर्टन है कि आवकास के सद्धू उपयोग है तो सिच्छा की आवस्यक्ता अश्पष्ट कीजिए तो इसका उत्तर आपको लिखना है क कि यहां किरिया रसनातमक नहीं है एकंप लोग इससे ना सिर्फ अपना समय नष्ट करते हैं बलके दूसरों का समय भी नष्ट करते हैं तोस्पष्ट है कि आवकास का सद्ध उपयोग करने केastern ए सिच्छा आवस्यक्त है बालोग को प्रारंब से ही समय के मौल का ग्यान देना और उसके सद उपयोग की फिच्छा देनी चाहिए कहने के मतब अवकास में जो सद उपयोग मतब की जो लोग मालो अवकास है चुट्टी है उसमें सिच्छा का जो लोग यूज नहीं के मतब फिच्छा नहीं ग्रेंड करते हैं तो अवकास के समय में इसका जो प्रियोग है वो करना चाहिए और सिच्छा देनी चाहिए और जो मुख चीज है ठीक है बालक मा लिजे है और उसको प्रारम सही समय के बारे में बताएंगे कि समय कितना मूल लिवान है और समय मूल लिवान है तो इसका यूटिलाइज यानि कि यूज जरू तो इस प्रकार आप इसकी परिवासा लिख सकते हलां कि ज्यादा लॉंग में नहीं लिखना है नार्मल कोश्चन है करीब करीब आपको आपके दीर घुत्रे में आ जा तो आपको वहां पर थोड़ा लॉंग में 5 सब्दों के करीब लिखना होगा तो जो मैं आपको बता रहा सम्विधान के मूल तक तो कौन कौन से हैं भाई तो बहुत ही महात्पूर्ण प्रस्ण है और मोस्ट इंपार्टेंट है जिसके बारे में आई होप आप सभी को मालूम भी होगा तो सम्विधान के बारे में आपको लिखना है कि सम्विधान द्वारा मूल रूप से सात मू अधिकार प्राप्ति कई प्रदान किये पहला जोहें आपका जाएगा शमानता había दूसरा आप गवाई स्वत्वतरटा का ठीकार तीसरा हो क्षिらい का नमबर 4 आपका जाएगा थैक धर्म सांश्कित आउँश्चा की सतंतुरता का अधिकार ये पिर और आपका निस्ट्रा आजाЕगा छे समुपत्य का ओधिकार वर समर धानिक उप्चारों का अधिकार इस परकार आप 107 जो अंतरगत बारे में लेगल प्रोसेस कर सकते हैं तो आप लोग स्वतंत्र है यह मुल अधिकाद दिये गें भारति संभिधान के अपको इंहीं के इनहीं के अंतर्गत आप कुछ भी कर सकते हैं इनको ध्यान देते हुए इन साथ मुलदिकारों को ठीक है तो इस प्रकार आप इसका उत्तार दिखेंगे ओके नेश कोश्चन आ जाएगा है कि किंडर गार्टन प्रणाली पर टिप पड़ी लिखिए इतना मोस्ट इंपार्ण कड़ी का नहीं आप पड़ी सकते इग्णोर कर सकते तो चल द्वारा मिस्टेकिंग हो गई ब्रो टिक है चले आजाते हैं 1987 में भाद सरकार द्वारा लागू की गई एक योजना थी कौन ऑपरेशन ब्लेक बोर्ड टिक है जिसे राजियू गांधी के सासन के दोरान 1986 के एन पी टिक है इद्वारा उत्पादित किया गया था सभी के ल इस रूप से बालिकाओं को आकरशित करना प्राथ्मिक सिच्छा की गुडवत्ता में सुधार करना था तो यह है ऑप्रेशन ब्लेक बोर्ड का मतलब तो यह प्रारम हुई थी 1987 मोर्ष में किस चीज के लिए की गई ती किसके माद्धम से की गई ती यह साही जानकारी आप प्रश्ण आपके पर इच्छा में आने के पूर्ट चाहां तो तैयार कर लिएगा नेश्ट कोईश्चन है कि राष्टे मुक्त बिद्यालाई सिच्छा का महत्तु बताई यह भी मोस्ट्यूम पार्टें कर गईरी का कोईश्चन इसका उत्तर आपको जानना बहुत ही ज़ कराना कहने का मतलब यह कि काफी जो दूर दराज के छेत्र के जो बच्चे रहते हैं आते हैं पढ़ने उनको सस्ती स्विच्छा प्रवाइड करना केंद्रे माध्यमिक फिच्छा परसद सीबी एस ई और उत्तर प्रदेश माध्यमिक फिच्छा परसद आदिकी भाती राष समझ में आ गया होगा कि जो आपका केंद्रे माध्यमिक फिच्छा परसद या फिर उत्तर-प्रदेश माध्यमिक फिच्छा परसद है इसी के बाथ ही राष्टे मुक्त विद्धियले इस इस पर इसका अफ्तर लिखेंगे इस परकार महत्तु है तो आई होप आपको समझ म भारतिया सिच्छा में गुरु रिलेशन थे ता रखते थे संबन्ध बताना है तो लिखना है उत्तर में जान से सुनिएगा कि प्रचीन काल में गुरू और सिस्टों के संबंधों का अधार था गुरू का ग्यान मौलिक्ता और नैतिक बल ठीक है उनका सिस्टों के प्रतिस्नेह भाव तथा ग्यान बाटने का निस्वार्थ भाव किसी प्रिकार से वह नहीं चाहते थे कि हम कि बताने का पूरा प्रियास करते थे निस्वार्थ भाव से उनको जिनान बाटते थे कि हिच किचापन के बिना किसी सोंजे समझे के ठीक है और साथ साथ में और सिस्स जो थे सिस्स वो हर गुरू का यानि कि हर छात्र गुरू का कहना मानते थे और पूर्ड विश्वास करते थे कि हाँ यह जो हमको बता रहे हैं पूरिता सही है और साथ साथ में अपना जो पूर समरपढ़ हैं उन्हीं को उपर कर देते थे और उनकी सभी आग्याओं का पालन करते थे तो इस प्रकार लिखेंगे गुरु और सिस्री के संबंधों के बीच में जो अस्पस्ट्रता होती है या फिर जो क्लियरिटी होती है वो आपको बतानी है ठीक है तो इस प्रकार क्लियर सब्स्राइब हो आपको जो बताएंगे अगर वह तैयार कर लेंगे तो आपको काफी हैट मिलेगी परिच्छा में ठीक है तो पहला कोश्टिय है कि सिच्छा के बीभिन अदेष डीक है डीक शिंपल सा बात है या फिर फिस कोश्चिन है कि भाई अगर आप कोई चीज करते तो आप लोगों का क्या उद्देश होता है, जैसे कि आप लोग पढ़ाई कर रहे हैं, बीए में पढ़ रहे हैं, तो आप बीए में तो इड्मिशन लिए हैं, बहुत सारे उद्देश हो सकते हैं, हो सकता आपको अच्छे फिच्छा ग्रहन करके अपने समाज को इंप्रूमिंट करना हो, हो सकता आपको रुजगार लेना हो, हो सकता है कि आपको आने वाले दिनों में कुछ बैग्यानिक या फिर कुछ भी बढ़ना चाहा रहे हो, तो बहुत सारे फिच्छा के बिभिन उद्देश हैं, त आपको काफी इसी कोश्चन का काफी सारे उत्तर दिखेंगे, काफी सारे उद्देश दिखेंगे, आप लिख दीजिएगा, काफी आपको नमबर मिलेंगे, मोस्ट इंपार्टन कोश्चन है, हमेशा परिच्छा में आता है, हमेशा आता है, तो इस कोश्चन का उत्तर समाज के हिसाफ है आप लोग सबसे अच्छा जो उद्धिस है या सबसे महत पोड़ उद्धिस क्या है आप क्या समझते हैं तो इस प्रकारित का उफ्तर लिखेंगे जो कि most important परिच्छा में हमेशा आता आएगा भी ठीक है कि सिच्छा के आप चारिक युम अनौप चारिक संसाधनों का क्या अर्थ है किसी एक साधन की ब्याख्या कीजिए विद्याले परिवार ठीक है बहुत ही टॉप लेवल का आप चारिक और अनौप चारिक से जुड़े आप लोगों की परिच्छा में कम से कम 10-12 नंबर की प्रशना आएगा गैरेंटी है नेश्ट कोश्चन बहुत ही मौस्ट इंपार्टन है कि भारते संविधान में मौलिक अधिकारों का महत तो बताईए जो कि मैंने आपको भी उपर बताया भी है ठीक है तो इसके बारें भी आप अच्छे से पढ़ लिजेगा मौस्ट इंप माने टो ऊप्र ग्यान परमपरा ठाए ऐसे आप लोग को क्या समस्ते क्या जानते हैं ठीक है और जो प्रचीन भारते परमपरा थे सकी क्या-क्य मुख्य विसेश्ता थी उसके बारे में आपको कॉस्ट प्राइनiebenशक्त में आने के पूरे चांस है अब अब निक्ष्ट कि राफ्टे साचिक अनुसंधान तथा प्रफिच्छन परसिद NCRT के उद्देसों की भी अख्या कीजिए प्रफिच्छा के उद्देसों को बताते हुए उच्छे फिच्छा के मार्ग में आने वाली प्रमकबाद हो की भी अख्या कीजिए उच्छे फिच्छा आप लोग समझते किसे कहते हैं जिसमें आप लोग बीए कर रहे हैं तो इसी को बोलते हैं higher education ठीक है उच्छे फिच्छ करने में बहुत सारी समस्याइं उनके बारे में आपको explain करना है most important question परिच्छा में आने के पूरे लोग जो पढ़ते है तो मादमिक्स विच्छा की क्या वच्छता होती है उसके क्या क्या महत्तु है उसके बारे में लिखना है most important question है अगला question है कि इन में से किन्हीं दो की वियाख्या करने है इन में से दिया गया है यूनस्को दिया गया डायट दिया गया यूजीसी दिया गया है तो मैं आपके जानकार के बता दूं पहला तो यूनस्को के बारे में पढ़ लीजेगा दूसरा यूजीसी यूजीसी आप लोगों को मालूम है ना union grant commission यान यूजीसी नहीं ठीक है यह नई फिच्छा नीत लाई है इसी के हिसाब से सबसे पहले इन्होंने पूरा अपना पंदा तैयार किया ठीक है की नोइस इस नियम कानून है यूजीसी के द्वारा ही बनाएगे यानि की प्रकास से जैसे आप लोगों के पित अमालीज आपके फोलेंगे को यहां यहां आपको पर समझ लीजिए तो आपको पूरा कोई समझ में आ घया होगा कोई भी डाउट नहीं रहे गाए होगा आसा करता हूँ कोई भी confusion है तो पूछ सकते हैं अगर नहीं कोई confusion है तो एक बार जरूर कमेंट करिएगा कि सरक कोई भी confusion नहीं सारी चीजे समझ में आ गई और हाँ यह जितना भी पूरा माडल पे बर है इन सभी question को उत्तर आप अपने question में इंटरनेट पर डूंड के पढ़ लिजेगा और स साथ में मैंने education के लिए एक महा संग्राम वीडियो भी बनाई है जहां पर आपको एस टू यू यह दिख रहा होगा यह हमारे चैनल का नाम है आप लोगों समस्त की साइड में गोल गोल यहां पर दिख रहा होगा ठीक है चैनल पर बगल में ठीक है इस पर क्लिक करके आप ह महा संग्राम वीडियो थांबनेल से जो होगा उस पर लिखाओ का महा संग्राम वो वीडियो देख लिएगा परिच्छा में पास हो जाएंगी यह हमारी मुक्ट्रिक है उसी में से सारे प्रश्णाम की परिच्छा में आएंगे एक प्रश्ण ऐसा नहीं होगा जो इस कर दीजाएं कि मिलते हैं कोड़ने वीडियों में तो अपना के लिज्ज जहिंद हैं